हेलो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल एम्प्लॉयज़ अड्डा में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आप लोगों से आज <clears throat> जिस बारे में बात करने आया हूँ उसका नाम है Children Education Allowance. जी हाँ दोस्तों, children education allowance central government employee के लिए जो सातवें वेतन आयोग में Children Education Allowance की घोषणा हुई है उसके बारे में चर्चा करना चाहता हूँ आप लोगों से। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। तो पहले इसके बारे में जान लेते हैं। बच्चों की शिक्षा भत्ता, मतलब बच्चों की शिक्षा भत्ता और छात्रावास की सब्सिडी पर सातवीं CPC, CPC का मतलब होता है सेंट्रल पे कमीशन। सातवीं CPC की सिफारिशों को केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है और इसे प्रभाव से 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया है। कहने का मतलब ये है कि जो Children Education Allowance है इसको 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया था, मतलब ये 1 जुलाई 2017 से मिलना स्टार्ट हुआ है central government employee के लिए। दोस्तों, मैं आप लोगों से बिल्कुल क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यह सिर्फ central government employee के लिए ही है जिसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो आइए जानते हैं दोस्तों कि बच्चों की शिक्षा भत्ता, मतलब जो central government employee है वो उसके बच्चे के लिए Children Education Allowance दिया जाता है। दो बच्चों के लिए आप ले सकते हैं, दो से ज़्यादा बच्चे यदि आपके हैं तो जो सबसे बड़े दो बेटे हैं, चाहे दो लड़का लड़की कोई हो, तो उनको ही यह लाभ मिलेगा, तीसरे को नहीं मिलेगा। छात्रावास की सब्सिडी का भी यही रूल है। छात्रावास की सब्सिडी को जैसे हॉस्टल सब्सिडी बोलते हैं। तो आइए दोस्तों, C E A one point five गुना बढ़कर, सी ई ए मतलब Children Education Allowance, पहले के मुकाबले जो छठे वेतन आयोग में मिलता था उसके मुकाबले डेढ़ गुना बढ़ाया गया है। पहले 1500 था ये, जिसको डेढ़ गुना बढ़ाकर बाईस सौ पचास रुपये कर दिया गया है। और हॉस्टल सब्सिडी को भी डेढ़ गुना बढ़ाकर पैंतालीस सौ से छः हज़ार सात सौ पचास रुपये कर दिया गया है। कहने का मतलब पहले पैंतालीस सौ मिलता था एक जुलाई 2017 के पहले पहले, अब एक जुलाई 2017 से पैंतालीस सौ से बढ़ाकर छः हज़ार सात सौ पचास रुपया हॉस्टल सब्सिडी अलाउंस कर दिया गया है। सातवीं CPC की सिफारिशें और सरकारी निर्णय अगले पेज पर है। तो आइए दोस्तों, अगले पेज पर जाने से पहले कुछ फुल फॉर्म है जिसके बारे में चर्चा करना चाहते हैं। CPC का मतलब दोस्तों सेंट्रल पे कमीशन, मतलब केंद्रीय वेतन आयोग। CEA का मतलब Children Education Allowance, HS का मतलब हॉस्टल सब्सिडी। तो ये कहीं भी अगर शॉर्ट फॉर्म में दिखेगा तो इसका मतलब आप लोग समझ जाइएगा। अब आइए अगले पेज पे चलते हैं।
अब देखिए दोस्तों, सातवीं CPC की सिफारिशों और सरकारी निर्णय एक सात दो हज़ार सत्रह से प्रभावी कर दिया गया। जी हाँ दोस्तों, जो Children Education Allowance है इसको 1 July 2017 से लागू किया गया है। Children Education Allowance की राशि प्रति बच्चा दो हज़ार दो सौ पचास रुपीज प्रति माह दिया जाएगा। अगर एक साल की बात करें तो एक साल में यह सत्ताईस हज़ार रुपया एक बच्चे को दिया जाता है। अगर दो बच्चा है आपका तो चौवन हज़ार रुपया दिया जाएगा। यदि आपका तीन बच्चा है तो तीसरे बच्चे को नहीं दिया जाएगा। अब ये जानते हैं प्रति बच्चे एच एस की राशि, एच एस मतलब हॉस्टल सब्सिडी। यदि आपका बच्चा हॉस्टल में पढ़ रहा है तो उसकी राशि छः हज़ार सात सौ पचास रुपये प्रति माह दी जाएगी प्रत्येक बच्चे को। मतलब अब छः हज़ार सात सौ पचास रुपये ये महीने का है, साल का आप निकाल सकते हैं। यदि देखिए ये पॉइंट जानते हैं, यदि पति पत्नी दोनों ही सरकारी कर्मचारी है तो उनमें से केवल एक ही इस भत्ते का लाभ उठा सकता है। जी हाँ दोस्तों, यदि पति और पत्नी दोनों ही गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो उनमें से केवल एक ही इस योजना का लाभ उठा सकता है। क्लियर है दोस्तों? हर बार महंगाई भत्ता मतलब डियरनेस अलाउंस यदि 50% तक पहुंच जाता है तो children education allowance and hostel subsidy अपने आप ही 25% बढ़ जाएगा। अभी डीए वर्तमान में 17% है, यदि डीए बढ़ता बढ़ता 50% तक पहुंचेगा, जैसे ही 50% डीए होगा वैसे ही Children Education Allowance 25% बढ़ जाएगा। यदि सत्ताईस हज़ार रुपया सालाना आपको मिल रहा है तो 25% बढ़ेगा तो लगभग तैंतीस चौंतीस हज़ार रुपया आपका एक बच्चे का मिलने लगेगा 50% डीए होने के बाद। सीईए और एचएस को मतलब Children Education Allowance और हॉस्टल सब्सिडी को अलग प्रकार के दिव्यांग बच्चों के लिए दुगुना दिया जाएगा। आप समझ सकते हैं कि Children Education Allowance और हॉस्टल सब्सिडी का फ़ायदा, यदि कोई बच्चा दिव्यांग है, मतलब वो 50% और 50% से ज़्यादा दिव्यांग है, उसकी दिव्यांगता 50% या 50% से ज़्यादा है, तो उस प्रकार के बच्चे को स्पेशल चिल्ड्रन बोलते हैं, तो उनको दुगना ये भत्ता दिया जाएगा। सीईए और एचएस को अलग प्रकार के, मैं फिर से बताना चाहता हूँ, सीईए मतलब Children Education Allowance और एचएस हॉस्टल सब्सिडी को अलग प्रकार के बच्चे, अलग प्रकार के दिव्यांग बच्चों का मतलब हुआ कोई आँख से दिव्यांग है, कोई पैर से है, कोई हाथ से है। यदि उसकी दिव्यांगता 50% या 50% से ज़्यादा है, उस केस में Children Education Allowance दुगना दिया जाएगा उस बच्चे को।
अब देखिए सी ई ए और एच एस मतलब Children Education Allowance और हॉस्टल सब्सिडी योजना रेलवे कर्मचारियों के लिए भी लागू है। जी हाँ दोस्तों, तो जाहिर सी बात है रेलवे कर्मचारी भी central government employee है तो उनको भी इस योजना का लाभ दिया जाता है। C E A and H S कक्षा नर्सरी से बारहवीं तक के बच्चों के लिए लागू है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका बच्चा नर्सरी में है, नर्सरी के बाद वो एल के जी में जाता है, एल के जी के बाद यू के जी में जाता है, तो कितने लोगों को डाउट रहता है कि नहीं, कोई बोलता है नहीं पहली कक्षा से मिलता है Children Education Allowance. ऐसा नहीं है दोस्तों, यदि आपका बच्चा नर्सरी में है तो उसको बिल्कुल ये सुविधा मिलेगी, एल के जी में है तो बिल्कुल मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, एक बात ध्यान रखने वाली बात ये है कि पहली कक्षा के पहले नर्सरी, एल के जी, यू के जी तीन क्लास के लिए नहीं मिलेगा, ये सिर्फ दो ही क्लास के लिए मिल सकता है। यदि आप नर्सरी और एल के जी का लेना चाहते हैं तो उसका ले लीजिए, फिर यू के जी का नहीं मिलेगा। यदि आप नर्सरी का छोड़ना चाहते हैं तो एल के जी और यू के जी का मिलेगा। मतलब तीन साल में आपको एक साल का छोड़ना पड़ेगा। तो कुल मिला के बारह साल ये हुआ पहली कक्षा से बारहवीं तक, तेरह साल ये हुआ और दो साल उधर, पंद्रह साल Children Education Allowance मिलता है। देखिए मैंने आपको अभी बताया जिसमें ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा शामिल है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बारहवीं कक्षा के लिए मिलेगा, ग्यारहवीं कक्षा के लिए भी मिलेगा। सी ई ए का दावा केवल दो सबसे बड़े जीवित बच्चों के लिए किया जा सकता है। जो जी हाँ दोस्तों, आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ कि यदि आपके दो बच्चे हैं, सॉरी यदि आपके तीन बच्चे हैं तो तीन बच्चे को Children Education Allowance नहीं दिया जाएगा, उसमें से दो बच्चे को ही दिया जाएगा। दो बेटे जो आपके बड़े हों, यदि सबसे छोटा बच्चा आपका तीसरा बच्चा है तो उसको नहीं दिया जाएगा। हाँ, यदि अपवाद में आपका पहला बच्चा, मान लीजिए आपको पहले से एक बच्चा है, फिर आपकी वाइफ की अगर डिलीवरी होती है तो दूसरी बार यदि डिलीवरी होती है तो उसमें यदि जुड़वा बच्चा पैदा होता है तो एक बच्चा पहले और दो बच्चे जुड़वा वाला, तो टोटल तीन बच्चों को ये सुविधा दिया जाएगा। तो तीनों को इसका लाभ मिलेगा। जो है, जी हाँ दोस्तों, मैं पहले ही बता चुका हूँ। अब देखिए, सरकारी सेवक के निवास से कम से कम 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित आवासीय शैक्षणिक संस्थान होने पर ही हॉस्टल सब्सिडी की राशि दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल क्लियर है। यदि कोई गवर्नमेंट, central government employee है, यदि उसका बच्चा उसके क्वार्टर से या उसके घर से 50 किलोमीटर की दूरी पर हॉस्टल में रहकर पढ़ाई कर रहा है, वैसे ही लोगों को हॉस्टल सब्सिडी की राशि दी जाएगी। यदि 50 किलोमीटर से कम डिस्टेंस पर आपका बच्चा हॉस्टल में पढ़ रहा है, तब आपको सिर्फ Children Education Allowance दिया जाएगा बाईस सौ पचास रुपये पर मंथ। उस स्थिति में आपको हॉस्टल चार्ज नहीं दिया जाएगा, जो कि छः हज़ार सात सौ पचास रुपये है। तो दोस्तों, आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं, और थोड़ी बहुत जो त्रुटि होगी उसके लिए आप लोगों से माफ़ी चाहता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।